आखिर क्यों भगवान श्री राम ने तोड़ा था राम सेतु? Ramayan के अनुसार लंका पर चढ़ाई करते समय भगवान श्री राम के कहने पर वानरों और भालुओं ने राम सेतु का निर्माण किया था। ये बात सभी लोग जानते हैं, लेकिन भगवान श्री राम दोबारा Vibhisan से मिलने जब लंका गए थे तो उन्होंने राम सेतु का एक हिस्सा स्वयं ही तोड़ दिया था। ये बात बहुत कम ही लोग जानते हैं। इससे जुड़ी कथा का वर्णन पद्म पुराण में मिलता है। पद्म पुराण के अनुसार अयोध्या का राजा बनने के एक दिन बाद भगवान श्री राम को Vibhisan का विचार आया कि रावण की मृत्यु के बाद Vibhisan किस तरह से लंका पर शासन कर रहा है, उन्हें कोई परेशानी तो नहीं है। जब श्री राम इसके बारे में सोच रहे थे उसी समय वहां पर भरत जी आ गए। भरत के पूछने पर श्री राम ने उन्हें सारी बात बताई। श्री राम लंका जाने की सोचते हैं, भरत भी उनके साथ जाने की तैयारी करने लग जाते हैं। अयोध्या की रक्षा का सारा भार लक्ष्मण पर छोड़ दिया जाता है। श्री राम और भरत पुष्पक विमान से सवार होकर लंका जाते हैं। जब श्री राम और भरत पुष्पक विमान से लंका जा रहे थे तब रास्ते में किष्किंधा नगरी आती है, तो वो सुखबीर और अन्य बानरों से भी वो मिलते हैं। जब सुखबीर को पता चलता है कि श्री राम और भरत Vibhisan से मिलने लंका जा रहे हैं तो वो भी उनके साथ चले जाते हैं। रास्ते में भगवान श्री राम भरत को वो पुल दिखाते हैं जो वानर सेना ने बनाया था। जब Vibhisan को पता चलता है कि भगवान श्री राम भरत और सुखबीर लंका आ रहे हैं तो वो पूरे नगर को सजाने के लिए कहने लगते हैं। Vibhisan श्री राम सुखबीर और भरत से मिलकर बहुत प्रसन्न होते हैं। भगवान श्री राम तीन दिन तक लंका में ठहरते हैं और Vibhisan को धर्म अधर्म का ज्ञान देते हैं और कहते हैं कि तुम हमेशा धर्म पूर्वक इस नगर पर राज करना। जब श्री राम पुनः अयोध्या जाने के लिए पुष्पक विमान पर बैठती हैं तो Vibhisan उनसे कहते हैं कि श्री राम, आपने जैसा मुझसे कहा था कि धर्म पूर्वक राज करूंगा और आपकी आज्ञा का पालन भी करूंगा, लेकिन अगर इस मार्ग से जब मानव यहाँ आकर मुझे सताएंगे तो उस स्थिति में मुझे क्या करना चाहिए। Vibhisan के ऐसे कहने पर श्री राम ने अपने बाण से सेतु के दो टुकड़े कर दिए, फिर उसके तीन भाग करके बीच का हिस्सा अपने बाणों से तोड़ दिया। इस तरह स्वयं श्री राम ने ही सेतु का विनाश किया था। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और हमारे चैनल को भी कर लें सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.